दोस्तों, आपको तो पता ही है कि ये दुनिया अजीबोगरीब जानवरों से भरी पड़ी है, जिनमें से हम सभी लोग ज़्यादातर जानवरों के बारे में जानते ही हैं, लेकिन कुछ जानवर इस दुनिया में ऐसे हैं जिनके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होगा। इन जानवरों को देख पाना बहुत ही मुश्किल है, इसलिए इनके बारे में ज़्यादा लोग नहीं जानते। वैसे ये जानवर बहुत ही खतरनाक हैं। अगर ये जानवर आपको कभी दिखाई दें तो आपको इनसे दूरी बनाकर ही रखना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 7 अजीबोगरीब और खतरनाक जानवरों के बारे में, जिनके बारे में शायद आप भी नहीं जानते होंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है। आप सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अपना सपोर्ट जरूर दें। नंबर 1, megabats, मतलब विशालकाय चमगादड़। ये आकार में इतने बड़े होते हैं कि इनके सामने एक चील भी काफ़ी छोटी लगती है। ये ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। सबसे बड़े megabats का आकार 6 फुट से भी ज़्यादा होता है। इनका झुंड भी 10 से 100 चमगादड़ जितना बड़ा हो सकता है। ये ज़्यादातर झुंड में ही रहते हैं और ये megabats हर बार भोजन भी साथ में ही करते हैं। इनका मुंह भी आकार में बहुत ही बड़ा होता है, तकरीबन हमारे मुंह से भी बड़ा होता है। इन चमगादड़ों में ज़्यादातर इबोला वायरस भी पाया जाता है, जो जानलेवा है। वैसे तो ये पूरी तरीके से शाकाहारी होते हैं। ये इंसानों और जानवरों पर बिल्कुल भी हमला नहीं करते। नंबर 2, mudskipper. ये बड़ी ही अजीबोगरीब तरह की मछली होती है। दोस्तों, आपने बचपन में सुना ही होगा, मछली पानी के बाहर नहीं रह सकती, वो पानी के बाहर मर जाती है। लेकिन दोस्तों, जो मछली मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बिल्कुल अलग है। ये मछली पानी में भी रह सकती है और जमीन पर भी रह सकती है। जमीन पर तो ये अपने फिनों का इस्तेमाल करके चल भी सकती है, लेकिन ये ज्यादातर कीचड़ में ही रहती है, इसीलिए इसका नाम mudskipper रखा गया है। ये मछली कई दिनों तक बिना खाए पिए जमीन के अंदर ही छिपकर रह सकती है। ये मछली बाकी मछलियों के साथ भी अच्छा संपर्क बना सकती है और इसी तरीके से ये मछली झुंड बनाकर शिकार भी करती है। इन मछलियों की जमीन पर भागने की रफ्तार भी काफी कमाल की होती है। Number 3, spider crab. दोस्तों, ये जापानी स्पाइडर केकड़ा है। केकड़े लगभग 4500 तरह के होते हैं। जापान के पास समुद्र की गहराइयों में दुनिया के सबसे बड़े केकड़े पाए जाते हैं। जापान के समुद्र के अंदर पाए जाने के कारण इन्हें जापानी क्रैब कहा जाता है। अगर आप इन्हें पहली बार देखेंगे तो आप डर कर भाग ही जाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि एलियन जैसी मकड़ियों ने धरती पर हमला कर दिया है। इनका आकार इतना बड़ा होता है कि ये इंसानों से भी बड़े नजर आते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और इनका वजन करीबन 20 किलो तक हो सकता है। इनके हाथ और पैर काफी खतरनाक होते हैं और इनकी आंखें बहुत तेज और बड़ी बड़ी होती हैं, और इसके बावजूद ना तो ये इंसानों पर हमला करते हैं और ना ही ये काटते हैं। ये प्रजाति लगभग लुप्त होने की कगार पर है, इसलिए अब इनको पकड़ने पर बैन कर दिया गया है। Number 4, archer fish. दोस्तों, बचपन में आपने होली के दिनों में तो पिचकारी चलाई ही होगी। ठीक उसी तरह के पिचकारी को मछलियों की दुनिया में हथियार की तरह इस्तेमाल किया जाता है। आर्चर नाम की ये मछली अपने मुंह से पिचकारी छोड़कर छोटे मोटे जानवरों का शिकार करती है। सबसे पहले ये मछली पानी के अंदर से अपने शिकार को ढूंढती है और फिर वेट करती है कि वो पानी के करीब आए। करीबन इसकी दूरी 4 फीट तक हो सकती है और उसके पास आते ही अपने मुंह में लिए पानी को धार बनाकर इतनी तेज गति से मारती है कि 4 फीट की दूरी पर बैठा वो जीव तुरंत पानी के अंदर जा गिरता है और ये तुरंत ही उसे अपना भोजन बना लेती है। Number 5, lamprey. ये lamprey मछली बेहद ही खतरनाक है। ये मछली देखने में बिल्कुल एलियन फिल्म की जैसे एक एनिमेटेड कैरेक्टर की तरह लगती है, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये बिल्कुल रियल है। ये lamprey मछली के मुंह की तस्वीर है। ये मछली ईल मछली के जैसे ही लगती है, लेकिन ये मछली उससे भी कई ज्यादा खतरनाक है। इसे वैम्पायर lamprey भी कहा जाता है क्योंकि ये बाकी मछलियों का खून चूसती है। इसकी सबसे बड़ी पहचान इसके मुंह का आकार है। अगर ये मछली एक बार काट ले तो इसका मुंह खोल पाना असंभव हो जाता है। ये मछली समुंदर में तैर रहे इंसानों पर हमला करने के लिए भी जानी जाती है। इसकी एक और खास बात है, ये एक बार में करीबन 1 लाख अंडे देती है और उसके 36 दिनों के अंदर मर भी जाती है और उसके बाद उस अंडे की देखभाल मेल फिश lamprey करता है। Number 6, two headed snake. ये सांप किसी चमत्कार से कम नहीं है, जिनका शरीर तो एक है लेकिन सिर दो है। ये अपने एक सर से शिकार को ढूंढता है और वहीं दूसरे सर से उन्हें खा जाता है। हालांकि इन्हें कई बार तो एक दूसरे के साथ एडजस्ट करने में परेशानी होती है, लेकिन इसके बावजूद भी ये मैनेज कर लेते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। Number 7, olm dragon. दोस्तों, ऐसा जीव तो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। दिखने में तो ये काफी अद्भुत जीव लगता है। इसे देखकर तो आप यही समझेंगे कि ये एक ड्रैगन का बच्चा है, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है।
ये एक सैलेमेंडर प्रजाति का जीव है जो सिर्फ सोलोमेनिया और क्रोएशिया के गुफाओं में पाया जाता है, इसीलिए इस जीव को ज़्यादा लोगों ने नहीं देखा है। देखने में तो ये बिल्कुल एक ड्रैगन की तरह लगता है। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि ये देख नहीं पाते। जी हाँ, और ये सेंस करके ही शिकार करते हैं और ये 100 सालों तक भी जी सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है। प्लीज़ दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अपना सपोर्ट ज़रूर दें। मुझे आपके सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है।
चील की सबसे बड़ी प्रजातियों में से एक है और इनके पंजे इतने विशाल होते हैं कि ये बड़े बड़े जानवरों पर अपनी पकड़ आसानी से बना लेते हैं। इनकी खूबी है कि ये अपने से कई बड़े बड़े जानवरों का बड़ी ही आसानी से शिकार कर लेते हैं, जिनमें माउंटेन गॉड भी शामिल है। इसीलिए इस क्लिप में बकरियां गोल्डन ईगल को देखते ही अपनी जान बचाकर भागने लगती हैं, जबकि झुंड से अलग इस बकरी को उस ईगल की खबर ही नहीं थी और ये गोल्डन ईगल उसे ही अपना शिकार चुन लेती है और पूरी गति से उसकी तरफ उड़ान भरती है। इस बेरहम शिकारी के पास आते ही माउंटेन गॉड अपनी जान बचाने के लिए भागने लगती है, मगर ये पक्षी उसकी टांग को पकड़कर उसे पहाड़ से नीचे फेंक देता है और इतने ऊंचाई से गिरते ही बकरी की मौत हो जाती है। और जिसके बाद ये गोल्डन ईगल कई दिनों तक उसे खाकर अपना पेट भरता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें। और दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है।
अमेज़न के जंगल में अलग अलग हिस्से में अलग अलग तरीके के आदिवासी पाए जाते हैं। कुछ आदिवासी तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं और कुछ आदिवासी तो बहुत ज़्यादा नम्र भाव के होते हैं। जो नम्र भाव के आदिवासी होते हैं वह अमेज़न के जंगल के बाहरी हिस्से में रहते हैं और वह हमारी दुनिया से कांटेक्ट में भी है और जल्दी ही बाहरी दुनिया से उनके अच्छे संबंध भी बने हैं। जब भी कोई टूरिस्ट इन्हें देखने जाता है तो यह अपने डांस से सभी टूरिस्ट को लुभा देते हैं। यह डांस ही नहीं, यह इनकी संस्कृति भी है। यह अपनी संस्कृति को बनाए रखने के लिए हमेशा कोई ना कोई कार्यक्रम करते रहते हैं। दोस्तों, अगर आपको आदिवासियों के बारे में और कुछ भी जानना है तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हमारी आने वाली अगली वीडियो आपको नहीं मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर दे के जाना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.
दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का पार्ट 2 देखना है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।